Hello all, my name is Krish Naik and welcome to Krish Naik Hindi YouTube channel. So guys, आज का वीडियो काफ़ी अमेजिंग होने वाला है क्योंकि आज के वीडियो में हम लोग एक end to end project करने वाले हैं और इस प्रोजेक्ट का नाम है multi language invoice extractor using large language models और इसमें हम लोग जेमिनी प्रो यूज करने वाले हैं। जेमिनी प्रो एक काफ़ी पावरफुल एलएलएम मॉडल है जो गूगल की तरफ से है और फ्री भी है। आ, कोई भी यूज़ करना चाहता है तो कोई उसको यूज़ कर सकते हैं आप लोग। अब मेन चीज़ क्या है, बहुत सारे कंपनीज में आप कोई भी गुड्स एंड सर्विसेज लेते हैं, उस स्पेसिफिक गुड्स एंड सर्विसेज के रिलेटेड आपको एक इनवॉइस दिया जाता है। अब ये इनवॉइस का details, most of the invoices JPG format में होते हैं, पीडीएफ फॉर्मेट में होते हैं। अब इन इन इनवॉइसेज में क्यों नहीं हम एक ऐसा एप्लीकेशन बनाएं जैसे हम लोग वो इनवॉइस अपलोड करें और कुछ भी क्वेश्चन पूछें इन नॉर्मल इंग्लिश सेंटेंस, तो हम लोगों को उस इनवॉइस के डिटेल्स को एक्सट्रैक्ट करके हमको उसका रिस्पॉन्स या आंसर मिल जाए। काफ़ी अमेजिंग चीज़ होगा। इसके चलते बहुत सारे कंपनीज जो इंफॉर्मेशन है या चैटबॉट के रिलेटेड जो भी काम होता है, जैसे let's say कि मेरा एक कंपनी है जहाँ पे हम लोग कुछ प्रोडक्ट बेच रहे हैं, आप लोग वो प्रोडक्ट के बारे में प्रोडक्ट के बारे में कुछ ना कुछ सर्विस रिक्वेस्ट मांग सकते हैं, कुछ भी मांग सकते हैं। अब उस केस में let's say कि मैंने एक ऐसा चैटबॉट बनाया जहाँ पे मैंने बोला भाई आपने इनवॉइस डाल दो और उसके रिलेटेड कुछ भी इंफॉर्मेशन आपको पूछना है आप उनसे डेफिनेटली पूछ सकते हैं। तो ये सारा चीज हम लोग ये बनाएंगे, इसका नाम होगा मल्टी लैंग्वेज invoice extractor. यहाँ पे अलग-अलग इनवॉइसेस, अलग-अलग एग्जाम्पल्स के हिसाब से भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो एजेंडा समझते हैं, एजेंडा क्या रहेगा इस स्पेसिफिक प्रोजेक्ट का। पूरा end to end project हम लोग इसको करने वाले हैं। प्लीज मेक श्योर करिएगा आप वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा आप सबके दोस्तों से। अब यहां पे एजेंडा ये है कि हम लोग multi language invoice extractor app का डेमो देखेंगे पहला, क्योंकि डेमो देखना बहुत जरूरी है, उससे आपको एक आइडिया मिल जाएगा। और उसके बाद हम लोग प्रोजेक्ट बनाएंगे। पहले बात तो हमको एनवायरनमेंट बनाना है, उसके बाद रिक्वायरमेंट डॉट टी एक्स टी में अपडेट करना है, कौन-कौन से लाइब्रेरीज हमको इंपोर्ट करना है, इंस्टॉल करना है। उसके बाद हम लोग स्टेप बाय स्टेप सारा ऐप बिल्ड करेंगे, कोड लिखूंगा मैं आपके सामने, सब कुछ आपके सामने ही दिखाऊंगा। और फाइनली हम लोग एडिशनल इंप्रूवमेंट के बारे में बात करते हैं। यहाँ पे टारगेट लाइक मैंने थाउजेंड डाला था, बट let's consider इसको हम लोग डाल देते हैं फाइव हंड्रेड लाइक्स। इनिशियली स्टार्ट करते हैं क्योंकि ये एक अमेजिंग प्रोजेक्ट है, आप सबके लिए बेनिफिट होगा। अब चलिए <clears throat> शुरू करते हैं इसका फर्स्ट ऑफ ऑल एक डेमो देख के। तो ये मेरा है multi language invoice extractor app. यहाँ पे देखिए, आप यहाँ पे इनपुट प्रॉम्प्ट डाल सकते हैं, यहाँ पे आप जेपीजी इमेज, पीएनजी इमेजेस डाल सकते हैं इनवॉइस का। जैसे मैंने यहाँ पे गूगल से इनवॉइस डाउनलोड किया है और उसका इनवॉइस यहाँ पे अपलोड किया है। तो यहाँ पे आप देखिए ये पूरा हिंदी लैंग्वेज में है। अब यहाँ पे मैं पूछ रहा हूँ what is the date in the invoice, तो डेट में यहाँ दिनांक, हिंदी में हम लोग दिनांक बोलते हैं, जैसे आप लोगों को पता है क्योंकि ये हिंदी वीडियो ही है।
तो ये दिनांक को एक्सट्रैक्ट करने के लिए अगर मैं ये इंफॉर्मेशन लिखूं और मैं बोलूं tell me about the invoice, <clears throat> तब ये क्या करेगा, ये दिनांक का इंफॉर्मेशन ये अपने आप समझेगा इनमें से और इसका रिस्पॉन्स ये हम लोगों को यहाँ पे देगा। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि एक रिस्पॉन्स आने वाला है इधर with respect to the date. और यहाँ पे आप कुछ भी इंफॉर्मेशन पूछिए इस स्पेसिफिक इनवॉइस के रिलेटेड, उसके बाद वो आराम से आपको एक्सट्रैक्ट करके दे देगा। तो यहाँ पे आप देखिए रिस्पॉन्स दिख रहा है। अगर लेट्स से कि मैं एक और क्वेश्चन पूछता हूँ, what is the name in the invoice, ठीक है, नेम इन द इनवॉइस, और तो यहाँ पर नेम है दामर कंप्यूटर ऐसा लिखा हुआ है, ठीक है, फेक इनवॉइस है, <laughs> इंटरनेट से डाउनलोड करके देख लिया हूं मैंने, सैंपल सा इनवॉइस है। तो यहाँ पे ये इंफॉर्मेशन निकाल देना चाहिए, ठीक है, what is the name in the invoice, मैंने ऐसे ही क्वेश्चन पूछा है। तो उज्जवल ट्रेडर्स तो लिखा हुआ है, देखते हैं उज्जवल ट्रेडर्स कहाँ है। उज्जवल ट्रेडर्स, उज्जवल ट्रेडर्स, उज्जवल ट्रेडर, अच्छा ये वाला इंफॉर्मेशन निकाल दे रहा है, ठीक है। What is the address in the invoice, ठीक है, what is the address in the invoice, अगर मैं फिर से जाके क्लिक करूं और ये सारा इंफॉर्मेशन निकाल देगा। That is the powerful demo it has, right. English वाला तो बहुत ही सुपर चलता है, मैं, मैं आपको पर्पसली ये हिंदी वाला दिखा रहा हूं इनवॉइस, सो that हम लोगों को ये इंफॉर्मेशन मिले, ठीक है। तो ये वाला इंफॉर्मेशन भी हमको मिल गया, what is the address in the invoice, तो एड्रेस में हमको ये वाला पूरा इंफॉर्मेशन मिल गया। देखिए 123 एबीसी बिल्डिंग, ये सारा चीज, ठीक है। Um, अगर मैं फुल पूछूं फील्ड के हिसाब से भी, लेट्स से कि what is the HSN of Lenovo 5125, ठीक है, what is the HSN number of, मैं यहां पर लिख देता हूं लेनोवो। बहुत ही बढ़िया डेमो दिखा रहा हूं मैं आपको, बट हम इन सबको कोडिंग करेंगे, ठीक है। लेनोवो, लेनोवो 5125 और आई, ठीक है। और यहां पे मैं एग्जीक्यूट कर दूं तो यहां पे इसका आंसर ये आना चाहिए, tell me about the invoice, तो यहां पे हमको आंसर इसका आना चाहिए 847103010, क्योंकि इसका वही है, ठीक है। तो प्रॉब्ली ये जब रन करता है तो देखिए आपको ये वाला रिस्पॉन्स मिल रहा है। यहाँ पे बहुत सारे चीज हम लोग करने वाले हैं, प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग का कॉन्सेप्ट आएगा यहाँ पे, हम लोग आ, कैसे पीडीएफ को रीड करते हैं, इमेजेस को रीड करते हैं, इमेज का डेटा को कैसे कैप्चर करते हैं, वो सारे चीज़ों के बारे में मैं एक्सप्लेन करूंगा। अब चलिए जाके इंप्लीमेंट करते हैं प्रोजेक्ट। मैं आपको लाइन बाय लाइन कोड लिख के दिखाऊंगा, स्टेप बाय स्टेप हम लोग सब कुछ करके दिखाएंगे, ठीक है। चलिए चलते हैं प्रोजेक्ट के ओर। तो गाइज मैंने यहाँ पे अपना वीएस कोड खोल लिया है, तो आपको मैं स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ कि हम लोग क्या-क्या चीज़ें से करना स्टार्ट करना पड़ेगा हमको। तो यहाँ पे पहली बात तो मैं एक टर्मिनल खोल लेता हूँ। टर्मिनल में मैं एक कमांड प्रॉम्प्ट, लेट्स से कि मैं एक कमांड प्रॉम्प्ट खोल लिया।
ठीक है, अब फर्स्ट चीज जो हम लोग करेंगे यहाँ पे, तो बाय डिफॉल्ट कोई एक एनवायरनमेंट को ये ले ले रहा है, तो हम लोग इसको का, अब देखिए पहला चीज, कोई भी आप प्रोजेक्ट स्टार्ट करते हैं तो आपको एनवायरनमेंट बनाना बहुत ही जरूरी है। अब जैसे आप यहाँ पे एक V E N V environment देख पा रहे हैं, ठीक है, ये V E N V environment specifically specific project के लिए बना हुआ है। अब इसको बनाने के लिए क्या आपको कमांड लिखना पड़ेगा वीएस कोड में, वो हम लोग देखेंगे। तो पहली बात तो हम लोग लिखेंगे conda create minus p V E N V Python, और पाइथन का जो वर्जन हम लोग यहाँ पे यूज करने वाले हैं according to Gemini Pro, Python version should be greater than 3.9, ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग यूज करने वाले हैं 3.10, और इसके बाद हम लोग डैश वाई लिख देंगे सो that हम लोगों को कुछ भी परमिशन पूछना पड़े, बाय डिफॉल्ट यस होगा। और जैसे मैंने ये एग्जीक्यूट कर देना है तब आप देखिएगा यहाँ पे ये V E N V environment बन जाएगा। तो आप ये प्रोसेस कर सकते हैं। The reason मैं आपको यहाँ पे नहीं दिखा रहा हूं क्योंकि वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा, डाउनलोड होने में टाइम लगता है। फाइन, तो इतना जब आप कर लिए, थोड़े देर के बाद, एक मिनट के बाद आपका एनवायरनमेंट बन जाएगा। उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप होगा, आपको बेसिकली कॉन्डा को एक्टिवेट करना है वही एनवायरनमेंट के लिए। तो आप बेसिकली ऐसा लिखेंगे कॉन्डा एक्टिवेट VENV। तो जब ऐसा लिख देंगे तो ये VENV environment activate हो जाएगा। ठीक है, परफेक्ट। अब यहां तक हो गया आपका दोनों स्टेप। तो आप जैसे एक्टिवेट कर देंगे तो आप वही VENV environment के अंदर होंगे। अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप में। यहां पे मैंने requirement.txt खोला है। Requirement.txt में हम लोग ये सारे लाइब्रेरीज को इंस्टॉल करेंगे। जैसा हो गया आपका Streamlit, Google generative AI, Python dot E N V, ये एनवायरनमेंट वेरिएबल्स के लिए, लैंगचेन, लैंगचेन भी हम लोग को यूज करना है तो यूज कर सकते हैं, पाई P D F two, chromadb। ठीक है, तो ये सारा चीज हम लोग ने यूज किया है। अब हम लोग क्या करने वाले हैं, डॉट ई एन वी फाइल में जाके हमको ये एपीआई की बनाना पड़ेगा, क्योंकि आपको ये प्रोजेक्ट इंप्लीमेंट करना है तो उसके लिए आपको प्री रिक्विजिट है कि जेमिनी प्रो एपीआई की होना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया गूगल एपीआई की और ये होगा मेरा एपीआई की। तो फाइनली आप यहाँ पे जाके बना सकते हैं ये एपीआई की। ये वाला वेबसाइट होगा makersuite dot google dot com slash app slash A P I की, और आप बस को क्लिक करना है इसमें क्रिएट एपीआई की न्यू प्रोजेक्ट। ठीक है, तो जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपका एपीआई की बन जाएगा। आप कॉपी कर लेना उधर और इधर आके आपको बस पेस्ट कर देना है गूगल एपीआई की। ये हमेशा प्री रिक्विजिट होता है। ठीक है, तो इतना सारे स्टेप्स हो गए हैं हम लोग। अब चलिए स्टार्ट करते हैं अपना कोडिंग का, अपना जो मेन कोडिंग है उसको स्टार्ट करेंगे। ठीक है, अब स्टेप बाय स्टेप मैं आपको दिखाऊंगा। हम लोग बेसिकली इंप्लीमेंट करने वाले हैं स्ट्रीमलिट। तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, फ्रॉम डॉट ई एन वी, पहली बात तो मैं इंपोर्ट कर दूंगा load underscore dot E N V. ये क्यों यूज होता है, क्योंकि आपको अगर अपना एनवायरनमेंट वेरिएबल्स लोड करना है तो आप बेसिकली ऐसे ही करेंगे। तो यहां पे मैं लिख देता हूं कमेंट में load all the environment variables from dot env file, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेप आता है import streamlit as S T, ठीक है। streamlit हम लोग यूज करने वाले हैं, इंपोर्ट ओ एस, और हम लोग सिंस हम लोग इमेजेस के साथ कम, काम करने वाले हैं तो मैं लिखने वाला हूं from P I L import image, ठीक है। उसके बाद import Google dot generative A I. अब देखिए रिक्वायरमेंट डॉट टी एक्स टी में अभी आपने बहुत सारे फाइल्स दिखा है ना, तो इसको आपको लिखना पड़ेगा pip install minus r requirement dot T X T. तो आपको ये सारा का सारा रिक्वायरमेंट में जितने भी लाइब्रेरीज है आपको सबको इंस्टॉल करना पड़ जाएगा, ठीक है। मैंने ऑलरेडी कर चुका हूं इसलिए मैं आपको वो स्टेप नहीं बता रहा हूं क्योंकि टाइम लगेगा, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने क्या किया है, गूगल डॉट जनरेटिव ए आई को मैं यूज करने वाला हूं क्योंकि इसके थ्रू ही हम लोग स्पेसिफिकली यूज करेंगे अपना गूगल का एपीआई की, ठीक है। अब ये जेन ए आई में पहली बात तो हम लोगों को कॉन्फ़िगर करना पड़ता है गूगल का एपीआई की। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ API key is equal to O S dot get E N V, और यहाँ पे हम लोग लिख देंगे Google, Google underscore A P I underscore key. तो इन शॉर्ट ये क्या हो रहा है, जो हमारे डॉट ई एन वी फाइल में एपीआई की हम लोग इसको कॉल कर रहे हैं और वो असाइन कर दे रहे हैं हम लोग कहां पे, अपने जेन ए आई के डॉट कॉन्फ़िगर में। तो ये पहला स्टेप होता है, हम लोगों को करना चाहिए इसके लिए, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, we will load Gemini pro vision model, ठीक है। तो हम लोगों को इसको लोड करना पड़ेगा क्योंकि इसके बिना तो हम लोग काम नहीं कर पाएंगे, क्योंकि यहाँ पे मैं आपको प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग का भी कॉन्सेप्ट समझाऊंगा थोड़ी देर में, ठीक है। तो मॉडल मेरा बन जाएगा gen A I, gen A I dot generative, generative model, और यहाँ पे हम लोग स्पेसिफिकली यूज करेंगे gemini pro vision, ठीक है। तो ये प्रो विजन वाला मॉडल हम लोग स्पेसिफिकली यूज करने वाले हैं। अब नेक्स्ट स्टेप ये होगा कि हम एक डेफिनेशन बनाएंगे जो हमारा जेमिनी प्रो मॉडल है वो क्या रिस्पॉन्स देता है और क्या इनपुट लेता है। तो यहां पे हम लोग लिखने वाले हैं get Gemini underscore response. Step by step हम लोग करने वाले हैं, उसके बाद जाके मैं एग्जीक्यूट करूंगा सारा चीज, ठीक है। तो यहां पे पहला चीज जो इनपुट जाएगा, इसमें मैं स्पेसिफिकली एक इनपुट दूंगा। ये इनपुट क्या होगा, ये वो डेटा होगा या वो प्रॉम्प्ट होगा जो हम लोग एलएलएम मॉडल को बिहेव करने के लिए बोलेंगे, राइट। प्रॉम्प्ट इंजीनियरिंग में हम लोग इसको प्रॉम्प्ट टेम्पलेट भी बोलते हैं कि ऐसा प्रॉम्प्ट देंगे जो एआई असिस्टेंट को एक्ट करना है, जो एलएलएम मॉडल को एक्ट करना है। सेकंड पैरामीटर जो होगा हमारा इमेज होगा, जो हम लोग इमेज देना चाहते हैं। और थर्ड जो इमेज मतलब इनवॉइस का इमेज, थर्ड जो होता है प्रॉम्प्ट, जो प्रॉम्प्ट यूजर प्रॉम्प्ट होता है। तो यहां पे मैं स्पेसिफिकली लिख देता हूं यूजर प्रॉम्प्ट। जैसे यूजर बोला <coughs> what is the date in the invoice, तो वो इंफॉर्मेशन यहां जाएगा। तो ये तीन इंफॉर्मेशन के साथ मैं अपना रिस्पॉन्स बनाऊंगा और यहां पे लिख दूंगा मॉडल डॉट जनरेट कंटेंट, ओके। अब ये जो तीन पैरामीटर है ना, जब भी आप याद रखें जेमिनी प्रो के साथ अगर आपको काम करना है, ये तीन पैरामीटर हम in the form of list दे सकते हैं। तो इनपुट होगा, इमेज होगा और यूजर प्रॉम्प्ट होगा, ठीक है। तो ये तीनों इंफॉर्मेशन यहाँ पे स्पेसिफिकली चले गए। अब मेरा हो गया रिटर्न रिस्पॉन्स डॉट टेक्स्ट, ठीक है, response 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 dot text. तो रिस्पॉन्स डॉट टेक्स्ट हम लोग बेसिकली रिस्पॉन्स करेंगे क्योंकि यही मॉडल ये तीनों इंफॉर्मेशन के हिसाब से वो डेटा को निकाल के हम लोगों को देगा, ठीक है। अब ये हो गया। अब चलिए जाते हैं अपना streamlit का ऐप बनाने। ये हमारा तो रिस्पॉन्स हो ही गया। अभी हम लोग जाके अपना इनिशियलाइज कर देते हैं अपना streamlit ऐप। अब उसको करने के लिए काफी ज्यादा सिंपल है गाइस, ये I hope आप लोग देखे भी होंगे। तो यहां पे मैं कर दे रहा हूं set S T dot set page underscore config. Page title जो होगा मेरा मल्टी लैंग्वेज invoice extractor होगा। एस टी डॉट हेडर जो है multi language invoice extractor. Input box एक ले रहा हूं जो यूजर का इनपुट लेगा, और यहां पे जो इमेज हम लोग डालने वाले हैं, चूज द इमेज और द इनवॉइस, वो वाला बेसिकली अपलोडिंग का ऑप्शन हमको मिल जाएगा। तो ये चार पैरामीटर्स, आप सोच रहे होंगे क्रिश इतना जल्दी आपने कैसा कोड बनाया है, प्रोजेक्ट बनाया। गाइस बहुत ही सिंपल है। चैट जीपीटी को मैं देखता हूं, वहां पे मैं पूछता हूं please give me a Streamlit app with one input field, one page title, one page config, ऐसा बोल देता हूं तो वो अपने आप कोड दे देता हूं। वहीं से कॉपी पेस्ट करके मैंने उठाया, ठीक है। अब जो नेक्स्ट वाला चीज है, जैसे हम लोग फाइल अपलोड करते हैं तो वो इमेज भी नीचे दिखना चाहिए, जैसे हम अभी हमारे इसमें दिख रहा था डेमो में। तो उसके लिए मैं एक और कोड चैट जीपीटी से उठा के डाला हूं, if uploaded file is not none, तो ये वाला इमेज जो है वो अपलोड कर देगा। एस टी डॉट इमेज में हम लोग बेसिकली अपलोड करके वहां नीचे दिखाएंगे, ठीक है। ये हो गया। अब एक और बटन जो निकालूंगा मैं, ये हो-, ये होता है मेरा सबमिट बटन। सबमिट क्यों? Tell me about the invoice. जैसे क्लिक किया मैंने और मेरे को इनवॉइस आ जाना चाहिए, ठीक है। अब उसके अलावा जैसे मैंने बोला मेरे को एक इनपुट प्रॉम्प्ट डिजाइन करना पड़ता है। इनपुट प्रॉम्प्ट किसके लिए? इनपुट प्रॉम्प्ट ये बताने के लिए कि भाई एआई असिस्टेंट को कैसे मदद, कैसे, अ, कैसे बिहेव करना है। तो यहां पे मैं इनपुट प्रॉम्प्ट लिखा हूं, you are an expert in understanding invoices, we will upload a image as invoice and you will have to answer any question based on the uploaded invoice images, ठीक है। तो ये मेरा हो गया इनपुट प्रॉम्प्ट। तो मैं इसको बोल रहा हूं तुमको भाई एक्सपर्टी है इनवॉइसेस को समझने के लिए, ठीक है। और वहां पे मैं जो भी क्वेश्चन पूछूंगा तुमको उसका आंसर करना है। तो ये मेरा होगा इनपुट प्रॉम्प्ट जो बोलेगा कि भाई एलएलएम मॉडल को ऐसे बिहेव करना है, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं, यहां पे मैं लिख देता हूं if submit button is clicked, ठीक है। अब जब सबमिट बटन क्लिक होगा तो मैं क्या लिख दूंगा, इफ सबमिट, ठीक है। पहली बात तो हमको इमेज डेटा चाहिए, ठीक है, इमेज का डेटा चाहिए। इमेज तो यहां पे अपलोड हो रहा है अपलोडेड फाइल में, तो इमेज डेटा और हमको डिटेल में मिलना है। जब भी मैं बात करता हूं इमेज डेटा का, राइट, दैट बेसिकली मींस वो, वो इमेज को बाइट्स में कन्वर्ट करके दे देना चाहिए, ठीक है। तो यहां पे मैं एक फंक्शन बनाऊंगा जिसको बोलूंगा इनपुट इमेज डिटेल्स, ठीक है। और यहां पे जो भी मेरा अपलोडेड फाइल होगा वो जाएगा। अब ये कहाँ है, ये फंक्शन अभी हम लोगों ने बनाया नहीं है, तो अभी जाके हम लोग ये वाला फंक्शन भी बना देंगे, ठीक है। तो हम लोग जाके ये कॉपी पेस्ट कर देते हैं और इसको हम लोग यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। सो, अभी हम लोग ने ये फंक्शन बनाया है। यहाँ पे अगर हम लोग क्या देंगे, यहाँ पे सेम चीज हम लोग को देना पड़ेगा जो है हमारा अपलोडेड फाइल। तो अपलोडेड फाइल मैं यहाँ लिख देता हूँ, मतलब मैं अपना इमेज फाइल दे रहा हूँ। अब मेरा मेन एम क्या है, ये इमेज को ले, इसको बाइट्स में कन्वर्ट करके और एक फॉर्मेट में कन्वर्ट करके दे, जहां पे हम लोग फोकस करें दो इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स में, एक है माइम टाइप, एक, एक है डेटा, ठीक है। अब वो दोनों इंफॉर्मेशन हम लोगों को चाहिए, तो हम लोग कैसे उसको कर सकते हैं वो मैं आपको बताता हूं। अगेन मैंने इसको चैट जीपीटी में ढूंढा तो मेरे को ये वाला कोड मिला है। तो यहाँ पे बहुत ही simple, if uploaded file is not known, तो यहाँ पे गेट वैल्यू हम लोग ने की है, माइम, माइम टाइप में हम लोग ने लिया, डेटा को बाइट्स डेटा में कन्वर्ट किया, बाइट्स अंडरस्कोर डेटा जहाँ गेट वैल्यू मिलता है, और ये दोनों इंफॉर्मेशन को इमेज पार्ट्स जैसा हम लोग ने रिटर्न किया। तो यहाँ पे जो हमारा है ये इमेज डेटा आ जाएगा। देखिए स्टेप बाय स्टेप बहुत ही सिंपल है, इसलिए मैं आपको बहुत ही ईजिली समझ तरीके से बता रहा हूँ। अगर कोड में, अ, नहीं समझ में आ रहा तो मेरा ये सजेशन होगा देखिएगा, क्योंकि यही वाला कोड मैंने चैट जीपीटी से लिया है, ठीक है। तो ये हो गया मेरा एक वाला चीज इमेज अंडरस्कोर डेटा। अब हम लोग करेंगे जाके रिस्पॉन्स, और यहां पे मैं डाल दूंगा गेट जेमिनी रिस्पॉन्स। पहला डेटा हो जो होगा मेरा होगा input prompt, input let's say कि इनपुट प्रॉम्प्ट है, इनपुट प्रॉम्प्ट, तो मेरा पहला जो इंफॉर्मेशन है इनपुट प्रॉम्प्ट जाएगा, उसके बाद जो मेरा है इमेज डेटा जाएगा, उसके बाद फाइनली जो जाएगा वो है मेरा इनपुट, ठीक है। ये मेरा होगा इनपुट जो टेक्स्ट बॉक्स से आ रहा है, ये वाला टेक्स्ट बॉक्स से आ रहा है, ठीक है। तो ये सारा इंफॉर्मेशन गया। अब हम लोग जाके S T dot sub header में लिख देंगे और यहां पे लिख देंगे the response is, the response is, अब हम लोग अपना रिस्पॉन्स यहां पे लिख देते हैं S T dot write response, ठीक है, डन हो गया ऑलमोस्ट सारा चीज clean and very good, everything is working fine I guess. अब देखते हैं चलता है कि नहीं सारा चीज़, ठीक है, क्योंकि मैंने कोड तो लिख दिया है सारा चीज़ के हिसाब से, ठीक है। अब मैं वही मेरा टर्मिनल यूज़ कर रहा हूँ और यहाँ पे रन करने के लिए इसको क्या यूज़ करेंगे हम लोग, streamlit Python नहीं, streamlit run app dot P Y, ठीक है। तो जैसे हम लोग इसको रन करेंगे तो ये हमारा खुल गया। देखिए वो पहले वाला तो बंद हो गया था। अब यहाँ पे हम लोग ओके ब्राउज फाइल, अच्छा एक्सेप्शन हैंडलिंग मैंने नहीं हैंडल किया है, but let's go and see invoice के हिसाब से देखते हैं। कोई इनवॉइस मैं अपलोड करता हूँ, ठीक है। तो ये मेरा इनवॉइस हो गया। अब यहाँ इनवॉइस में लेट्स से कि मैं यहाँ पे कोई छोटा फील्ड कर रखता हूँ, what is the deposited request, what is the what is the deposit requested in the invoice. और जैसे मैंने ये एग्जीक्यूट किया, blob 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 dictionary P I L image, ठीक है, देयर इज सम इशू, देखते हैं। मेरे को पता चल गया इमेज क्या है। यहाँ ना इमेज का बेसिकली लिस्ट आ रहा है, ठीक है। ये होगा इमेज डेटा जो हो रहा है ये बाइट्स के फॉर्म में लिस्ट में आता है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, हम लोगों को बेसिकली हम लोग यहाँ पे इमेज ऑफ ज़ीरो लेंगे, तो जो भी फर्स्ट वाला इमेज होगा वो वाला। अब देखते हैं, रीलोड करके यहाँ मेरा ब्राउज कर दिया और ये मेरा इमेज डाल दिया। What is the deposit requested, ठीक है, what is the deposit requested in the in the invoice, ठीक है। तो जैसे एग्जीक्यूट करेंगे आप, अब चलना चाहिए। तो यहाँ पे 169.95 है, देखते हैं पूरा इमेज को एक्सट्रैक्ट करके निकाल सकता है कि नहीं है। तो आ गया ये। अब आप जाके कोई भी इनवॉइस ट्राई करिए, अलग-अलग लैंग्वेजेस का, अलग-अलग चीज़ें का, I think it should be able to give it to you, ठीक है। तो ये था पूरा का पूरा प्रोजेक्ट गाइस, आई होप आपको ये मज़ा आया प्रोजेक्ट, ठीक है। और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मैं आपको पूरा का पूरा ये डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, पूरा इन्फॉर्मेशन इसका, कोड का, सब कुछ का। बट आई होप आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो। मैं मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में। Thank you, take care, have a great day, bye bye, take care.